इसराइल में किसी तरहा ले दे के किसी तरहा ना हा फिर ना के बाद सरकार बनी और कुल मिलाकर अभी इस नई सरकार के कुछी हफते भी ते हैं कि इसराइल की जनता सरकों पर है जी हाँ इसराइल में भष्टाचार के आरोपों का सामना कर रहे प्रधान मंतरी बेंजमिन नेतिन्याहूं के खिलाफ सैक्डों लोगों ने यर्शनम स्थित आवास के बाहर प्रदर्शन किया ये प्रदर्शन शुक्रवार को साथ प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के बाद हुए जिन्होंने नेतिन्याहू के खिलाफ ऐसे ही प्रदर्शन किये थे प्रदर्शन कारियों ने नेतिन्याहू को अपराद मंत्री बताने वाले बैनर पकड़े हुए थे हिरासत में लिये गए साथ लोगों में इसराइली वायू सेना का एक पूर्व जनरल भी शामल है इस्राइली पुलिस ने इस मामले पर बोलते हुए कहा कि एक दिन पहले हुआ प्रदर्शन गैर कानूनी था क्योंकि प्रदर्शन कारियों ने सडकों को रोग दिया था पिशले महीने नेतिन्याहु पर धोखा धड़ी, विश्वाजगार और भूस लेने के आरोपों पर यरुशलम की एक अदालत में मुकदमे की सुनवाई शुरू ही उधर एक वीडियो इंटरेट पर वाइरल हो रहा है मामला इतना संगीन है कि संयुक्त राष्ट के महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने भी इसकी नंदा की तो आप समझ सकते हैं कि क्या हो रहा है इसके साथ ही साथ प्रधानमंत्री नेतिन्याहु पर भ्रष्टा चार का केज भी चल रहा है जिसकी सुनवाई दो बार हो चुकी अब देखना होगा कि आखिर इसरायल की राजनीती में होता क्या है ये तो आने वाले समय में फत्र चलेगा